बोचहा में भूमिहार देखा चुका है, अब बारी कुढ़नी में है। मनोज कुशवाहा जी यहाँ पचास हजार मतों से चुनाव जीतने जा रहे हैं। यहाँ अस्सी परसेंट वोट हमारा है, बीस परसेंट पर तो चुनाव लड़ रहा है, वोट भाट कहाँ है उनके पास। हम लोग को जो है सो क्लीन स्वीप करना है, इसमें कहीं किसी तरह का लड़ाई है ये नहीं है कुढ़नी विधानसभा में। अरे भूमिहार का अस्सी परसेंट वोट हमको मिलने जा रहा है, ये भरम उरम में वो लोग नहीं रहे, उनके कहने से नौकर हो जाएंगे। वो किन के नौकर हैं सो वो न बतावे भाई।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities को। मेरा नाम अभिषेक है। कुढ़नी उपचुनाव को लेकर महागठबंधन यानी कि JDU प्रत्याशी मनोज कुशवाहा के चुनाव को लेकर चुनाव प्रभारी बनाया गया है विधायक पंकज मिश्रा और JDU के नेता जगेश्वर राय जी को। इनसे हम बातचीत करेंगे। क्या क्या आप लोग प्रभारी बने, क्या लग रहा है?
देखिए, यहाँ कोई लड़ाई नहीं है, यहाँ किसी भी तरह की लड़ाई नहीं है और हम लोग को जो है सो क्लीन स्वीप करना है, इसमें कहीं किसी तरह का लड़ाई है ये नहीं है कुढ़नी विधानसभा में।
BJP के नेता कह रहे हैं कि गोपालगंज हारे हैं, फिर यहाँ भी हारेंगे आप लोग।
और उनको यह नहीं बुझाता है कि मोकामा हम कितना हजार वोट से चुनाव जीते हैं। वो तो समझिए कि वहाँ जो चुनाव जीते हैं, हमारे साथ जो है सो थोड़ा वर्कर कमज़ोर स्थिति में वहाँ नहीं काम कर पाया, इसके चलते चुनाव जीत के सत्रह सौ से चुनाव जीते हैं, कहाँ हम सत्रह हज़ार से चुनाव जीते हैं मोकामा। उनको ये नहीं बुझा रहा है।
गाँव में तो छोटे सरकार की जीत है उनका कहना।
छोटे सरकार की जब हमारा गठबंधन पार्टी जो टिकट दिया उसका जीत है। आरजेडी के ही चुनाव में सिंबल पर न छोटे सरकार चुनाव जीत करके आए हैं। और मनोज कुशवाहा जी यहाँ पचास हजार मतों से चुनाव जीतने जा रहे हैं। यहाँ अस्सी परसेंट वोट हमारा है, बीस परसेंट पर तो चुनाव लड़ रहा है, वोट भाट कहाँ है उनके पास।
जब भूमिहार समाज है आपके साथ,
अरे भूमिहार का अस्सी परसेंट वोट हमको मिलने जा रहा है। ये भरम उरम में वो लोग नहीं रहे, बोचहा में भूमिहार देखा चुका है, अब बारी कुढ़नी में है।
कुढ़नी में तो माछ भात का बहुत चल रहा है मुकेश सहनी।
अच्छा, माछ भात का भोज चल रहा है वो अलग बात है, मगर बोचहा के बाद अगर भूमिहारों को कहीं कुछ दिखाना है तो वह कुढ़नी में हम लोगों को दिखाना है। भूमिहारों का अस्सी परसेंट वोट जो है सो मनोज कुशवाहा जी को जाएगा और मनोज कुशवाहा जी यहाँ जो है पचास हजार मतों से चुनाव जीत करके बिहार विधानसभा में जाएंगे।
अच्छा, एक और सवाल है, सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार के नौकर हैं ललन सिंह।
देखिए, सम्राट चौधरी जी जो बौखला गए हैं, उनके पास कुछ बचा हुआ नहीं है, वो अपने अस्तित्व खो चुके हुए हैं। उनके पिताजी भी अस्तित्व इसी तरह से खोए थे अटपटा बात बोलने के कारण। और मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ कि राजीव रंजन सिर्फ ललन बाबू का कहीं से कोई मामला बनता है कि उनके बोलने का कोई अधिकार है। और दूसरा चीज़ मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि BJP कहता है कि हमको भूमिहार का वोट चाहिए और भूमिहार के नेता ललन सिंह को गाली पढ़ने के लिए सम्राट चौधरी लिए हैं।
आए भूमिहार के नेता को गाली पढ़ेंगे, भूमिहार उनको वोट दे देगा। आज के डेट में बिहार में एक सर्वमान्य नेता है, सभी जाति सभी धर्म का नेता है, तो राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन बाबू हैं। आप किस समाज को गाली पढ़ रहे हैं? आप किस समाज को भारतीय जनता पार्टी के जो विरोधी दल के नेता है विधान परिषद में उनको गाली पढ़ने का कौन अधिकार दे दिया है? और उनको यह कहने का नीतीश कुमार जी के सह, सहभागी हैं राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन बाबू, न कि उनके कहने से नौकर हो जाएंगे। वो किन के नौकर हैं सो वो न बतावे भाई, वो किन के नौकर हैं, किन के यहाँ चाकरी कर रहे हैं सो वो न बताएंगे, हम काहे बताने जाएंगे।
जीतते हैं कुढ़नी में
एक हजार एक परसेंट पचास हजार मतों से हम लोग चुनाव जीतेंगे। अस्सी परसेंट वोट हमारे साथ है और बीस परसेंट वोट भारतीय जनता पार्टी के साथ है। उसके पास वोट भाट कहाँ है? कौन वोट पर चुनाव लड़ रहा है? वोटवा बतावे ना कि कहाँ है। हमारा तो जो यूपीए गठबंधन का वोट है, आप तो खुद पत्रकार हैं, आप तो खुद घूमते हैं, यूपीए गठबंधन का वोट कुढ़नी में अस्सी परसेंट है, वो बीस परसेंट पर है। उनकी क्या बात है कि उनसे तो कोई लड़ाई भी हमारा नहीं है।
नीतीश तेजस्वी आएंगे, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव प्रचार करने
हैं? हाँ, नीतीश जी भी आ रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं प्रचार करने, तेजस्वी जी भी उप मुख्यमंत्री जी प्रचार करने आ रहे हैं, सारे नेता आ रहे हैं प्रचार करने के लिए, क्यों नहीं आएंगे भाई?
जीतते हैं। तो और भी क्या कहेंगे, आप तो प्रभारी बनाया गया है, क्या लग रहा है कैसे जिताएंगे, क्या तैयारी है?
पहले धन्यवाद आपको चैनल को, और आपके चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि वोट जो होता है वो समीकरण का वोट होता है, और समीकरण खो चुके हैं वो। पहले से तो उनका इमेज भाजपा का खो चुका, अब समीकरण उनके पास वोट नहीं है। तो निश्चित रूप से हमारे पास वोट ज़्यादा है, समीकरण में ज़्यादा पार्टी भी है, वोट भी ज़्यादा है, आदमी भी ज़्यादा है, तो हम बहुत वोट से जीतेंगे।
बहुत वोटों से जीतेंगे।
हाँ,
क्या प्लानिंग है आप लोग की कि कैसे?
नहीं, प्लानिंग तो हम लोगों का चल रहा है, ऑलरेडी प्लानिंग पहले से है कि हम घटक दल के सात गो दल है और सातों दल के अध्यक्ष काम कर रहे हैं, सातों दल के जिला अध्यक्ष काम कर रहे हैं, उनका भी मंत्री, उनका भी विधायक, हमारा भी मंत्री विधायक, सब लोग जाके प्रचार कर रहा है अपने क्षेत्र में, और सब जगह से रिपोर्ट आ रहा है कि हर जगह बम बम है, सही है, बहुत वोट से हम लोगों का कैंडिडेट निकलेंगे।
तो आपने सुना कि JDU के चुनाव प्रभारियों ने क्या कुछ कहा। साफ साफ इनका कहना है कि हमारी जीत होगी, हम जीतेंगे और भारी अंतर से जीत होगी, छोटी मोटी जीत नहीं होगी, ये बड़ी जीत होगी, बोचहां से भी बड़ी जीत होगी। वहीं सम्राट चौधरी के बयान को लेकर कहा कि BJP वाले भूमिहार का Vote भी मांगते हैं और भूमिहार के नेता को गाली भी देते हैं, कई सारी बातों को कहा है। तो बने रहिए Live Cities के साथ।